लोग हमारी कदर तब नहीं करते जब हम अकेले हो बलकि तब करते हैं जब वो अकेले हो अभी-कभी अपनों से कुछ ऐसी दर्द मिलते हैं पास आशू तो होते हैं पर रोया नहीं जाता है किसी को इतना हक मत दो कि आपको ही तकलीफ हो जाए और किसी को भी इतना वक्त ना दो कि उसको गुरूर हो जाए जब नादान थे तो जिन्दगी के मजे लेते थे जब से समझदार हुए हैं तब से जिन्दगी मजे ले रही है सब कहते हैं और सुनाओ जब सुना देते हैं तब सब नाराज हो जाते हैं जिस रिष्टे में पलपल खुटन हो रही हो इससे तो अच्छा है आप खुद को उस रिष्टे से आजाद कर लो कोई ठुकरा दे तो हस कर जी लेना क्योंकि महबत की दुनिया में सबर्दस्ती नहीं होती माना की हम इतने खुबसूरत नहीं जो हर किसी को पसंद आ जाएं पर वो कुछ नसीब जरूर होगा जिसे हम मिल जाएं हासिल कर लीजिए या गवा दीजिए मगर अपने स्वार्द के लिए किसी का इस्तमाल मत कीजिए माफी चाहता हूँ गुनैगार हूँ मैं तेरा ऐ दिल मैंने तुझे ऐसे लोगों के हवाले किया जिन्हें तेरी कदर ही नहीं थी उम्र चाहे कोई भी हो जिन्दगी रोज कोई ने कोई सबक जरूर सिखाती है दुनिया बहुत मतलबी है कोई साथ क्यूं देगा फरीका तो यहां कफन भी नहीं मिलता तो बिना गम के कोई प्यार क्यूं देगा जब सब लोग साथ छोड़ देते हैं कभी आपके अंदर की हिम्मत जाती है चाहे हजारों बद्वाएं लग जाएं लेकिन किसी की आदत कभी मत लगने देना लोग बनाते रहे और हम बनते रहे कभी मजाग तो कभी तमाशा हर बात को दिल पे लगाओगे तो रोते रह जाओगे इसलिए जो जैसा है उसके साथ वैसा बनना सीको पहले लगा था कि तुम ही दुनिया हो लेकिन अब समझाया कि तुम भी दुनिया ही हो दिल का साफ होना भी गुना है आज के जमाने में क्योंकि हर इंसान बस फाइदा उठाने की कोशिश करता है सोना रखने के लिए लोगर मिल जाएगा रुपए रखने के लिए बैंक मिल जाएगा पर दिल की बात कहने के लिए एक सच्चा इंसान बहुत मुझतिल से मिलता है जिससे अकेले में रोकर चुप होना और अपना दर्द चुपाना आता है वो इंसान दुनिया में सबसे जादा ताकतवर होता है कहते हैं कि जूठी कस्मे खाने से कौन सा कोई मर जाता है हाँ कोई मरता तो नहीं लेकिन किसी का विश्वास जरूर मर जाता है तलाश है उस एक ऐसे शक्स की जो आखों में उस वक्त दर्द देख ले जब दुनिया हमसे कहती है कि तुम हसते बहुत हो कुछ लोग मुझे गलत समझते हैं लेकिन मुझे बुरा नहीं लगता क्योंकि वो मुझे उतना ही समझते हैं जितनी उनकी समझ है खुश रहना सीखिए बाकि सब तो चलता रहेगा कोई अपना पिछड़ता रहेगा और कोई पराया मिलता रहेगा एक बात याद रखना सबसे जादा अपमान अपनी पसंद के लोगों से ही मिलता है ये जो तुम दिल के साफ होना देख लेना दिमाद वालों से हार जाओगे किसी के लिए रोने से क्या फाइदा जो आपका प्यार नहीं समझ सकते वो आपका धर्द क्या समझेंगे किसी को मनाने से पहले ये जरूर जाने ना कि वो आपसे नाराज है या परेशान है बार बार अपमानित होने के बाद भी जो आपसे जुड़ा रहे ये जरूरी नहीं कि वो निरलज है सच तो ये है कि उसकी जिन्दगी में आपका इस्थान उसकी इज़त से भी बढ़कर है जब किसी का दोगला चहरा सामने आता है ना तो सच कहूं उस पर नहीं अपने आप पर गुसा आता है शिकवा तो बहुत हैं लेकिन जिससे फर्क ही नहीं पड़ता ऐसे लोगों को क्या मू लगाना आजकर साफ दिल के इनसान की कद्र नहीं की जाती बलकि उसे बेवकूफ कहकर उसका मजाथ उड़ाया जाता है रिष्टे अगर जरूरतों से जुड़े हो तो कभी खुशी नहीं देते और रिष्टे अगर जस्बातों से जुड़े हो तो कभी साथ नहीं छोड़ते जो आपका गुसा सहन करके भी आपका साथ दे उससे ज़दा प्यार आपको और कोई नहीं कर सकता कुछ रिष्टे बचाने के लिए अपने उसूर तोड़े हमने जहां गलती भी नहीं थी वहां भी हाथ जोड़े हमने पैसे, रंग और रूप का गुरूर मत करो जो एहनकार करता है वो वक्त की मार से जरूर डूटता है करियर बना लो तब प्यार करो क्योंकि आज के जमाने में लोग उनी के साथ रहना पसंद करते हैं जिनके पास अच्छा फ्यूचर और अच्छा पैसा हो जिन्दगी में एक बात हमेशा होती है लोग दोखा वहीं से खाते हैं जहां दोख्य की कोई गुणजाईशी नहीं होती अंदेखे धागों से यूँ बांद गया कोई वो साथ भी नहीं और हम आजाद भी नहीं बाए बोले के बाग भी अगर बात होती रहे तो समझ लेना कि रिष्टे दिल से निभाए जा रहे हैं मजबूरी से नहीं जिन्दगी में पहचान बड़े लोगों से नहीं बलकि साथ देने वालों से होनी चाहिए तुम्हें क्या लगता है कि वो शक्स तुम्हारा अपना है जिसे चीक चीक कर तुम्हें अपना दुख पताना पड़ता हो किसी के साथ में रोना किसी के साथ में असने से बहुत जादा बड़ी चीज़ होती है कर लेते हैं बरदाश्ट हर दर्द इसी आस के साथ कि खुदा नूर भी भरसाता है आसमाईशों के बाद जरूरी हो गया है दर्द में मुस्कुराते रहना क्योंकि दर्द में देखकर लोग सवाल बहुत करते हैं इनसान सितारों की तरफ तब देखता है जब उसका धर्दी पर कुछ खो जाता है अब नाराज किसी से नहीं होना है बस सब को नजर अंदास करना है जो लोग जहर देने के भी लायक नहीं थे हम जिन्दगी भर उन्हें अपना हर रास देते रहे रिश्टो का गलत इस्तमाल कभी मत करना क्योंकि रिश्टे तो बहुत मिल जाएंगे पर अच्छे लोग जिन्दगी में बार बार नहीं आएंगे साथ तो ये जिन्दगी भी छोड़ देती है फिर लोगों से क्या शिकायत करना अच्छा बनना और अच्छे होने में बहुत फर्क है क्योंकि लोग अच्छा बनने के लिए न जाने कितने अच्छे लोगों की जिन्दगी से केल जाते हैं और जो अच्छे होते हैं वो हजार जिन्दगीयों की जिन्दगी बन जाते हैं अकेला पन इस संसार में सबसे बड़ी सजा है और एकांग इस संसार में सबसे बड़ा वर्दान है कितना ही अपनापन दिखाओ लेकिन एक बात याद रखना देश सही सही लेकिन लोग बदल ही जाते हैं जरासी बात होती है तो लोग साथ छोड़ देते हैं पता नहीं लोगों से सच्ची महबबत संभाली क्यों नहीं जाती कई बार हमारे अपने ही अक्सर हमें गलत समझ लेते हैं अच्छा लगता है अब अकेले रहना क्योंकि जो भी मिलता है रुला के ही जाता है या जमाना है जब बात जरूरत भी होती है तो सब की जुबान अपने आप मीठी हो जाती है एक बात जरूर याद रखना दुआ लगे या ना लगे लेकिन बद्दुआ जरूर लगती है लोग बिछड़ने का इरादा तो पहले ही कर चुके होते हैं उन्हें तो बस आपके तरफ से कोई बहाना चाहिए होता है हर साल की यही कहानी है कुछ अपने अजनवी बन जाते हैं और कुछ अजनवी अपने बन जाते हैं जिस इंसान के उपर हम आख बंद करके भरोसा करें और फिर वही इंसान एक दिन भरोसा तोड़ दे तो फिर सच कहूँ वो इंसान ही नहीं बलकि सारी दुनिया ही अच्छी नहीं लगती है रूह से रूह का मिलन भी जरूरी मैस हाथों को धामना प्यार नहीं होता पर मात्मा को देखने के लिए कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है बस तुम उसे जहां महसूस करोगे वो वहीं दिखाई देगा किसी के रंग रूप की बुराई ना किया करो सब को रब ने ही बनाया है आप कोई स्पेशल आउडर पे नहीं आये हो गल्ती हमारी ही थी जो हम उनसे जादा बात करने लगे जब हो गई हमें उनकी आदत तो वो हमें नजर अंदास करने लगे अच्छे दिल वाले लोग जब तेज दिमाग वालों से रिष्टा बना लेते हैं तो हमेशा दोखा खाते हैं जिन्दगी खराब ही तब होती है जब दिमाग वालों को दिल में जगह दे दी जाती है जिस उम्र में जो करने का मन हो वो उसी उम्र में कर लेना चाहिए वरना जिन्दगी में आज बढ़ते जाते हैं जब तक तुम दरते रहोगे, तुम्हारी जिंदगी के फैसले हमेशा दूसरे लोग ही लेते रहेंगे, ये बुरा वक्त भी कमाल का होता है, जी जी करने वाले भी तू-तू करने लग जाते हैं, जब भी रही, शिकायप ही रही दुनिया को, कुछ कहने पे भी, जुप रहने पे भी, मुझे समझने के लिए दिल लगेगा, और आप ठहरे दिमाग वाले लोग, आज वो हमें बता रहे हैं, कि नजर अंदास कैसे करते हैं, एक दिन हम भी उन्हें बताएंगे, कि अफसोस कैसे करते हैं, रिष्टों में दूरी दूर होने से नहीं आती, बस वक्त ना देने से आती हैं, मदद मांगने जाओ, तो टालते हैं लोग, बात पता लग जाए, तो उच्छालते हैं लोग, मत बताना किसी को अपने दिल का हाल, ऐ दोस्तों, क्योंकि अक्सर मौके का फायदा उठाते हैं लोग, अपना सम्मान और इजद बचाने की लड़ाई में, अ आप अपनी इजद भी खो दोगे, जब किसी से बात किये बिना तुम रहना पाओ, तो समझ लेना बरबादी के बहुत करीब आ गए हो तुम, मजबूत इनसान को देखकर, लोग सोचते हैं कि ये तूटता क्यों नहीं, लेकिन लोग ये कभी नहीं समझ पाते, कि तूटने के बाद ही ये इतना मजबूत हुआ है, जो इजद देगा, उसी को इजद मिलेगी, हम हैसियत देखकर इसी के आगे सर नहीं जुकाते